अस्सलामुअलैकुम, welcome to our channel bitel TV. So आज की इस video में हम पढ़ेंगे इलस्ट्रेशन का हाफ ऑप्शन, जिसमें मैं आपको pictures, online pictures and then shapes के बारे में पढ़ाऊंगा। So let's get started. First of all यहाँ पे बात करेंगे हम पिक्चर्स वाले ऑप्शन के बारे में। अगर आप अपने यहाँ पे डॉक्यूमेंट में एक पिक्चर इंसर्ट करना चाह रहे हैं तो आपका पिक्चर्स वाला ऑप्शन मोस्टली यूज़ हो रहा होगा। अब एग्जांपल के तौर पर मैं अपने सिस्टम में एक पिक्चर जो है वो डाउनलोड कर चुका हूँ और अब मैं यहाँ पे वो इंसर्ट करना चाह रहा हूँ। तो आप सिंपली पिक्चर्स वाले ऑप्शन के ऊपर सिंपली क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके पास सिस्टम की लोकेशंस ओपन हो जाएंगी। सिंपली आपके पास यहाँ डेस्कटॉप, डॉक्यूमेंट्स, डाउनलोड, जहाँ भी आपकी इमेज पड़ी हुई है आप वहाँ पे चले जाएँ। सो सिंपली मेरी इमेज अभी है डाउनलोड वाले फोल्डर में, इसके ऊपर क्लिक करूँगा और मेरा एग्जांपल के तौर पर ये वाला इमेज है, ठीक है जी। इसके ऊपर क्लिक करें एंड then insert के बटन के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे इमेज ओपन हो जाएगा। और जैसे ही आपका इमेज यहाँ पे ओपन होगा, यहाँ पे ऊपर आप व्यू वाले टैब के बिल्कुल साथ देख सकते हैं फॉर्मेट वाला ऑप्शन है, ठीक है जी। फॉर्मेट वाला टैब यहाँ पे ओपन हो जाएगा, जिसके ज़रिए आप अपने इमेज की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। सो यहाँ पे आ, मैं क्या करता हूँ, अभी अपने इमेज को छोटा कर लूँगा इस तरह से, ठीक है जी। आपने अपने इमेज को कॉर्नर से पकड़ के छोटा करना है, ठीक है जी। कॉर्नर पे क्लिक करके ड्रैग करें तो आपका इमेज छोटा बड़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसे साइड से पकड़ के ड्रैग करेंगे तो ये आपका इमेज स्ट्रेच हो जाएगा और ये ख़राब हो जाएगा। सो, अगर मैं यहाँ पे अनडू करना चाह रहा हूँ, यानी कि मैं वापस जाना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे एक शॉर्टकट की यूज़ हो रही होती है, control Z. So control Z करके मैं यहाँ पे वापस आ गया। अब देखें मैं अगर इस इमेज को ड्रैग करता हूँ तो ये इमेज ड्रैग नहीं हो रही। क्यों? आ, क्योंकि यहाँ पे हमें लेआउट ऑप्शन में इसे आ, जो टेक्स्ट रैपिंग है वो टाइट पे सेट करना होगी। एंड then अब इसे क्रॉस करते हैं। अब देखें हम अपने इमेज को फ्रीली कहीं भी मूव कर सकते हैं, ठीक है जी। सो फॉर्मेट में सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है जी रिमूव बैकग्राउंड। रिमूव बैकग्राउंड यहाँ पे बिल्कुल वो क्लियरली नहीं कर रहा होता, आप सिंपली ऑनलाइन जाके इजीली कर सकते हैं। That is a very good way, ठीक है जी। अब यहाँ पे आ जाते हैं करेक्शंस के बारे में। आप अपने इमेज की कोई भी हल्की फुल्की सी यहाँ पे करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है जी। आप फ़ोटोशॉप में नहीं जा सकते, ठीक है जी, क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है, तो आप यहाँ से क्लिक करें और यहाँ पे आपके पास देखिए यहाँ पे करेक्शंस आ रही हैं, ठीक है। आप इसके ब्राइटनेस कम कर सकते हैं एंड then brightness बढ़ा सकते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे आ जाएँ और यहाँ पे आ जाता है कलर। अब यहाँ पे हमारे पास मल्टीपल कलर्स हैं कि भाई आप इस कलर में सिर्फ एक पर्टिकुलर कलर जो आप यहाँ पे लेना चाह रहे हैं वो आप ले सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे ऊपर सैचुरेशन है, आप कलर्स की सैचुरेशन को बढ़ा सकते हैं एंड then बिल्कुल ही डल यानी कि सैचुरेशन ज़ीरो भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे कलर टोन्स हैं, सो यहाँ पे आप देखें कलर्स हमारे डिफरेंट से आ रहे हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे बात करते हैं री कलर। हमारे पास यहाँ पे वन कलर होगा जिसकी मदद से हमारा इमेज एक कलर में ही कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है जी। अब कलर से बाहर आते हैं और बात करते हैं जी आर्टिस्टिक इफेक्ट के बारे में। अब यहाँ पे देखें हमारे पास अगर मैं इसके ऊपर माउस ओवरलैप कर रहा हूँ तो देखिए मेरा इमेज जो है वो इस तरह से स्क्रबल टाइप का आ रहा है, ठीक है जी।
इट मीन्स कि मेरे इमेज के ऊपर अभी इस तरह से आर्टिस्टिक इफेक्ट आ रहा होगा, ठीक है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूँ, अब यहाँ पे देखें ये आर्टिस्टिक इफेक्ट अलग है, इसमें पेंसिल ग्रे स्केल पेंसिल के ज़रिए यहाँ पे हल्की सी जो है वो बुरी सी आप कह लें ड्राइंग की हुई है, ठीक है जी। यहाँ पे बात करते हैं तो ये ग्लास वाला यहाँ पे इफेक्ट आ रहा है, ठीक है जी। यहाँ पे आपके पास काफ़ी सारे इफेक्ट्स हैं, you can use in your image. So अब मैं इसके ऊपर क्लिक करके इसे आ, मतलब हाइड कर देता हूँ, ठीक है जी। अब पिक्चर स्टाइल्स के बारे में बात करते हैं। अगर मैं इस पॉइंट के ऊपर ये जो एरो है इसके ऊपर क्लिक करूँ तो मेरे पास यहाँ पे पिक्चर के स्टाइल्स आ जाएंगे डिफरेंट से। सो अभी मैं इस पिक्चर को सेलेक्ट रखते हुए डिलीट कर दूंगा। मैं यहाँ पे एक और न्यू इमेज इंसर्ट कर लेता हूँ। सिंपली हम यहाँ पे ये वाली इमेज इंसर्ट करेंगे, ठीक है जी। ये वाली इमेज इंसर्ट करने के बाद मैं इसे पहले यहाँ पे टेक्स्ट रैपिंग में टाइट कर लूँगा एंड then इसका साइज़ थोड़ा सा हम छोटा करेंगे, ठीक है जी। थोड़ा सा मैं स्क्रॉल अप करके इसका साइज़ छोटा कर दूंगा, ठीक है जी। ले भाई मैं थोड़ा सा और इसका साइज़ कम कर देता हूँ इस तरह से, ठीक है जी। सो अब यहाँ पे मैं अपना एक नया इमेज ले आया हूँ और अब बात करते हैं पिक्चर के स्टाइल्स के बारे में। सो सिंपली मैं इसे साइड पे कर लूँगा और इस एरो के ऊपर क्लिक करके देखें तो यहाँ पे देखिए मेरे पास एक डिफरेंट स्टाइल आ रहा है। अभी मैं इसके ऊपर क्लिक नहीं कर रहा, मैं सिंपली सभी के ऊपर माउस ओवरलैप करूँगा, ठीक है जी। अब देखें ये वाला अलग स्टाइल है, इसमें आपके पास थोड़ी सी रिफ्लेक्शन आएगी एंड then आपके इमेज के ऊपर थोड़ा सा बेवल अप्लाई होगा और स्ट्रोक भी अप्लाई हो रहा होगा, ठीक है जी। ये एक अलग स्टाइल है, इसके ज़रिए आप यहाँ पे पर्सपेक्टिव में अपना इमेज देख सकते हैं एंड then यहाँ पे काफ़ी सारे स्टाइल्स हैं you can use in your image. So इसके ऊपर क्लिक करें तो आ, मैं चाह रहा हूँ कि भाई अपना अलग मैं स्टाइल बनाना चाह रहा हूँ। तो सिंपल सबसे पहले आ जाएं पिक्चर बॉर्डर के ऊपर। आप यहाँ पिक्चर के साइड पे बॉर्डर लगा सकते हैं। सिंपल मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखिए हमारे पास डिफरेंट से बॉर्डर्स हैं, ठीक है। आप किसी भी कलर का बॉर्डर लगा सकते हैं। अब सिंपली एग्जांपल के तौर पर मैंने ये वाला बॉर्डर लगा लिया। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो बॉर्डर है वो काफ़ी पतला सा आ रहा है। अगर मैं इसका वेट इंक्रीज़ करना चाह रहा हूँ तो सिंपल पिक्चर बॉर्डर के ऊपर क्लिक करें और नीचे यहाँ पे है वेट, इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ से आप अपना वेट यानी कि अपने स्ट्रोक का वेट या बॉर्डर का जो वेट है वो जितना मर्जी बढ़ा सकते हैं, ठीक है जी। अब यहाँ पे साथ में बात करते हैं कि आप अपने स्ट्रोक को या अपने यहाँ पे बॉर्डर को डैशेस में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है जी। यहाँ पे देखें ये डैशेस आ रहे हैं, ये वाले डैशेस, ये आप पे डिपेंड करता है कि भाई आप अपने बॉर्डर को किस तरह के डैशेस में कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे तीसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे जो ऑप्शन है वो है जी पिक्चर के इफ़ेक्ट्स, ठीक है। अब ये वही वाले इफ़ेक्ट्स आ गए हैं, यानी कि इनके ज़रिए इनको यूज़ करते हुए आप अपने पिक्चर का स्टाइल चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पे मेरे पास प्रीसेट्स मौजूद हैं, आप इसे इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हैं, इस तरह से, ये काफ़ी सारे यहाँ पे प्रीसेट्स मौजूद हैं, ठीक है जी। अब बात करते हैं यहाँ शेडो के बारे में, तो ये देखें यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट तरह की शेडोज़ हैं। ये आउटर शेडो है जिसमें हमारे इमेज के बाहर की तरफ शेडो आ रहा होगा और ये इनर शेडो है जिसमें हमारे इमेज के अंदर की तरफ शेडो आ रहा होगा, ठीक है जी। अब मैं आउटर शेडो एग्जांपल के तौर पर लगा के आपको दिखाता हूँ, तो ये देखिए भाई यहाँ साइड पे आउटर शेडो आ रहा है। सो दोबारा पिक्चर इफेक्ट के बारे में देखते हैं।
अब यहाँ पे देखते हैं भाई इनर शेडो, इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं हमारे इमेज के इनसाइड यानी कि अंदर की तरफ शेडो यहाँ पे क्रिएट हो रहा है। अब यहाँ पे तीसरे नंबर पे जो, अ, यानी कि बात एक और करते हैं कि अगर मैं शेडो को हटाना चाह रहा हूँ तो शेडो के अंदर सबसे पहला ऑप्शन है नो शेडो, इसके ऊपर क्लिक कर दें, आपके सेलेक्टेड इमेज से जो आपने शेडो अप्लाई किया होगा वो हट जाएगा, ठीक है जी। अब दूसरे नंबर पे बात करते हैं, यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है जी रिफ्लेक्शन। आप यहाँ पे रिफ्लेक्शन अप्लाई कर सकते हैं किसी भी तरह की, और अगर आपने लगा ली है तो इसको हटाना कैसे है जी, सिंपल पिक्चर इफेक्ट्स में आए, रिफ्लेक्शन में, और ये है नो रिफ्लेक्शन, इसके ऊपर क्लिक कर दें, आपके सेलेक्टेड इमेज से रिफ्लेक्शन डिलीट हो जाएगा। अब बात करते हैं एक और ऑप्शन के बारे में, that is called glow, and then यहाँ पे आप अपने इमेज के ऊपर डिफरेंट कलर्स के ग्लो भी लगा सकते हैं। अब देखें यहाँ पे सिर्फ चार पांच कलर्स के ही ग्लो आ रहे हैं। अगर आपने मोर कलर्स को यहाँ पे देखना है कि भाई मैं एक अलग कलर जो है इन सभी से अलग कलर लेना चाह रहा हूँ जिसका मैं ग्लो यहाँ पे अप्लाई करना चाह रहा हूँ, तो मोर ग्लो कलर्स पे आएँ और यहाँ पे देखिए आपके पास और डिफरेंट सारे कलर्स हैं, ठीक है जी। आप जिस तरह का मर्जी ग्लो इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं सॉफ्ट एजिस के बारे में। इसमें क्या हो रहा होगा कि भाई हमारे इमेज के एजेस पे यहाँ पे ब्लर अप्लाई हो रहा होगा, ठीक है जी। यहाँ पे फाइव पॉइंट्स का ब्लर है, टेन पॉइंट्स का, ट्वेंटी फाइव पॉइंट्स का। ये जो है आप पे डिपेंड करता है कि भाई आप अपने इमेज के ऊपर कितना ज़्यादा ब्लर अप्लाई करना चाह रहे हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं बेवल के बारे में। यहाँ पे आप अपने इमेज के ऊपर हल्का सा बेवल लगा सकते हैं। It is depend on your upon कि ये आप अपने डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंगली यहाँ पे बेवल सेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल भाई मैंने यहाँ पे ये वाला बेवल सेट कर लिया और अब मैं इसके ऊपर इफेक्ट लगाना चाह रहा हूँ थ्री डी रोटेशन। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये थ्री डी रोटेट हो रहा होगा, ठीक है जी। ये पर्सपेक्टिव में आ जाता है और ये पैरेलल में आ जाता है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे हमारे पास थोड़ा सा पर्सपेक्टिव में हमारा थ्री डी रोटेट हो रहा होगा सिंपली सा। ये देखिए अगर मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूँ तो यहाँ पे मेरा जो इमेज है वो थ्री डी रोटेट हो चुका है, ठीक है जी। सो आई होप आपका जो पिक्चर्स वाला ऑप्शन है वो आपको पूरा जो है डिटेल से समझ आ चुका होगा। अब ऑनलाइन पिक्चर के बारे में बात करते हैं। ये सिंपली इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, आपके पास सर्च बार आएगा एंड then वहाँ पे सर्च करें कोई भी इमेज और आपके सामने आ जाएगी। सो अभी ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप जो है पिक्चर्स का अगर आपको ऑप्शन आता है तो आप ऑनलाइन पिक्चर इजीली यूज़ कर सकते हैं। सो अभी मैं इसको डिलीट कर दूंगा एंड then बात करते हैं शेप्स के बारे में। अब इसके ऊपर क्लिक करें तो हमारे पास यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा तादाद में शेप्स हैं, ठीक है। अब ये डिफरेंट तरह के जो शेप्स हैं ये डिफरेंट जगह पे यूज़ हो रहे होते हैं। एग्जांपल के तौर पर रेक्टेंगल अलग जगह पे यूज़ हो रही होगी, ये वाली जो शेप है ये अलग जगह पे यूज़ हो रही होगी, ये जो आपका इमोजी है ये अलग जगह पे यूज़ हो रहा होगा एंड then arrows आपके अलग जगह पे यूज़ हो रहे होंगे। सो एग्जांपल के तौर पर मैं आपको बेसिक शेप्स के बारे में ही बताऊंगा। यहाँ पे एग्जांपल भाई यहाँ पे मैं रेक्टेंगल के बारे में बताऊंगा, circle, rounded rectangle and then triangle के बारे में बताऊंगा। सो बाकी सारी इमेजेस यानी कि शेप्स की आपने प्रैक्टिस करनी है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे बात करते हैं हम रेक्टेंगल के बारे में। इसके ऊपर क्लिक करें तो यहाँ पे अब मेरा जो कर्सर है वो प्लस के सिंबल में कन्वर्ट हो चुका है। इट मीन्स कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करके ड्रैग करूँ तो मैं यहाँ पे आसानी से अपना शेप एक ड्रॉ कर सकता हूँ। सो क्लिक करके मैं अगर ड्रैग करता हूँ तो यहाँ पे देखिए मेरा एक रेक्टेंगल ड्रॉ हो रहा है और उसी के साथ साथ यहाँ पे एक शेप फॉर्मेटिंग का भी टैब ओपन हो रहा है, यानी कि अब आप अपने शेप को भी वही फॉर्मेट कर सकते हैं इजीली आसानी से, ठीक है। अब यहाँ पे देखें मैं कॉर्नर से पकड़ के इसको ग्रेजुअली इंक्रीज़ कर सकता हूँ इसका साइज़, और इसके अलावा अगर मैंने इसकी यहाँ पे विड्थ बढ़ानी है विड्थ बढ़ा सकता हूँ, हाइट मैंने बढ़ानी है या कम करनी है वो भी कम ज़्यादा कर सकता हूँ, ठीक है जी। अब यहाँ पे शेप स्टाइल्स के बारे में हम देख लेते हैं। सबसे पहले शेप स्टाइल्स, इसके ऊपर क्लिक करें एरो के ऊपर, तो यहाँ पे डिफरेंट तरह के शेप्स के स्टाइल आ रहे हैं, ठीक है। आप यहाँ पे अपने शेप के ऊपर किसी भी तरह का स्टाइल अगर यूज़ करना चाह रहे हैं तो you can use on your shape, ठीक है जी। अब इसके बाद यहाँ पे मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, दोबारा इंसर्ट वाले टैब में जाएंगे और शेप्स के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी मैं यहाँ पे रेक्टेंगल टूल पकड़ लेता हूँ और मैं चाह रहा हूँ यहाँ पे मैं एक भाई स्क्वायर ड्रॉ करूँ, तो आप अपने कीबोर्ड से शिफ्ट प्रेस करके अगर ड्रैग करेंगे तो आपका यहाँ पे प्रोपोर्शनली एक स्क्वायर ड्रॉ हो रहा होगा, ठीक है जी। अब देखें अगर मैं इसको इसका साइज़ बढ़ाता हूँ तो ये भाई अपनी पहले वाली शेप में नहीं रहा, ये देखें यहाँ पे रेक्टेंगल में कन्वर्ट हो रहा है। अगर मैं कॉर्नर से पकड़ के ड्रैग करूँ तो मैं चाह रहा हूँ कि भाई ये अपनी ही शेप में रहते हुए मैं इसका साइज़ इंक्रीज़ और डिक्रीज़ कर सकूँ, तो इसके लिए आपको शिफ्ट प्रेस करके क्लिक करके ड्रैग करना होगा। तो ये देखें ये अपनी ही शेप में रहते हुए अपना साइज़ कम कर रहा है और बढ़ा रहा है, ठीक है जी। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पे ये देखें ये सर्कल सा बना हुआ है, सर्कल टाइप का है भाई। ये ऑप्शन काम क्या करता है, ये ऑप्शन आपके इमेज को रोटेट करेगा। अब देखिए क्लिक करके मैं ड्रैग करूँ, you can rotate your shape in any direction, ठीक है जी। आप अपने शेप को किसी भी जगह में रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने अनडू करना है तो कंट्रोल जेड प्रेस करें, कंट्रोल जेड प्रेस करें, आपका यहाँ पे वापस आ जाएगा जो भी है, ठीक है। अब यहाँ पे मिसाल के तौर पर भैया यहाँ पे मैं अपना फिल चेंज करना चाह रहा हूँ, अपनी शेप का फिल चेंज करना चाह रहा हूँ, तो आप सिंपली देखें इस शेप स्टाइल्स वाले ऑप्शन में यह है शेप फिल, इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे जो मर्जी आप कलर चेंज करना चाह रहे हैं वो चूज़ करके क्लिक कर दें। सो आपका कलर उस चूज़ किए हुए कलर में चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर मैं कलर को हटाना चाह रहा हूँ तो क्लिक करके यहाँ पे नीचे है नो फिल, इसके ऊपर क्लिक कर दें जी, आपकी शेप में से कलर हट जाएगा। इसके नीचे वाला ऑप्शन है यहाँ पे शेप आउटलाइन, इसके ऊपर क्लिक करें। अब आप देख सकते हैं हमारे शेप के चारों तरफ इर्द गिर्द आउटलाइन है, उस आउटलाइन का आप कलर कोई भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपने इसके अलावा अपने आउटलाइन को यानी कि अपने आउटलाइन का वेट बढ़ाना है तो नीचे आ जाएं, ये है वेट, इसके ऊपर क्लिक करें तो हमारे पास डिफरेंट वेट्स ऑफ बॉर्डर आ जाएंगे, यानी कि आउटलाइन आ जाएंगी। आप यहाँ पे कोई भी अपने आउटलाइन का वेट रख सकते हैं। तो अभी मैं ये वाला वेट रख लेता हूँ। इसके बाद आ, मैं इसका जो फिल है वो भी चेंज कर लेता हूँ, यानी कि आउटलाइन जो है वो हटा देता हूँ। सो नो आउटलाइन करेंगे तो आपकी यहाँ से शेप के ऊपर से आउटलाइन हट जाएगी। अब शेप इफेक्ट्स हैं भाई, शेप वाले इफेक्ट्स भी वही सारे इफेक्ट्स हैं जो मैंने आपको इमेज में बताए हैं, ठीक है जी। इमेज इमेज के फॉर्मेटिंग वाले टैब में बताए हैं, वही सारे ये शेप इफेक्ट्स वाले भी ऑप्शन हैं। अब बात करते हैं एक और ऑप्शन के बारे में कि अगर मैं अपनी शेप की एक कॉपी लेना चाह रहा हूँ तो हम वो कैसे ले सकते हैं। वो सिंपली कंट्रोल को होल्ड करके क्लिक करके ड्रैग करें। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरी एक शेप की कॉपी जनरेट हो चुकी है।
इसके बाद अगर मैं चाह रहा हूँ कि यार मैं इन दोनों को सेलेक्ट करते हुए एक ग्रुप में कन्वर्ट करूँ, तो आप यहाँ पे पहली शेप को पकड़ेंगे और दूसरी शेप को भी जाके पकड़ लें। सो भाई ये दोनों इकट्ठी सेलेक्ट नहीं हो रही, पहली को आपने सेलेक्ट किया, दूसरी को सेलेक्ट किया तो पहली तो डीसेलेक्ट हो चुकी है। तो आप अपने कीबोर्ड से शिफ्ट दबा के आप मल्टीपल शेप्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए मैंने शिफ्ट दबा के क्लिक किया तो मेरी दूसरी शेप भी उसके साथ ही सेलेक्ट हो चुकी है। अब दोनों शेप्स जो हैं वो सेलेक्टेड हैं, तो फॉर्मेट के टैब में ही रहते हुए यहाँ पे है जी एक ग्रुप का ऑप्शन, इसके ऊपर क्लिक करके इसे ग्रुप कर दें। अब ये दोनों शेप्स हमारी एक ग्रुप में कन्वर्ट हो चुकी हैं। अगर मैं अनग्रुप करना चाह रहा हूँ तो दोबारा यहाँ पे आएँ और इसे अनग्रुप कर दें। ये दोनों शेप्स आपकी अनग्रुप हो जाएंगी, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ कि भाई इसको छोटा करके इसको यहाँ इसके ऊपर ले आऊँगा और सिंपली साइज़ का हम कलर चेंज कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक और अमेजिंग सा ऑप्शन है कि भाई ब्रिंग फॉरवर्ड और सेंड बैकवर्ड। अगर मैं चाह रहा हूँ अपनी शेप को इस वाले शेप के बैक पे भेजना, ठीक है, मैं चाह रहा हूँ ये जो ऑरेंज शेप है ये ब्लू शेप के नीचे चला जाए, तो आप ये वाले ऑरेंज शेप को सेलेक्ट करते हुए सेंड बैकवर्ड करेंगे, सो आपका ये जो शेप है ब्लू वाले शेप के बैक पे चला जाएगा। सो अब ये देखिए मेरा यहाँ पे ऑरेंज वाला शेप अभी सेलेक्टेड है। मैं चाह रहा हूँ यार ये वापस ब्लू वाले शेप के ऊपर आ जाए, तो आप इसे सेलेक्ट रखते हुए सेंड फॉरवर्ड के ऊपर यानी कि ब्रिंग फॉरवर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे, सो ये फॉरवर्ड होके ऊपर आ जाएगा, ठीक है जी। अब यहाँ पे दोबारा इंसर्ट वाले टैब में आ जाते हैं। सो आई होप ये शेप्स और पिक्चर्स वाला ऑप्शन आपको इन डिटेल मैंने बताया, भाई आपको लाजमन समझ आया होगा। सो अगर कोई ऑप्शन आपको समझ नहीं आया तो मेरे से आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। I hope you like this video. If you like this video please like, share and subscribe our channel. Thank you.